पाठ दस डांग वनो अने महिंद्रसी पर्मार साहित्य प्रकार ललित निबंद सोसाइटी शब्द जेम महल्लो शब्दने गळी गयो शे M. शेरी अने वास शब्दोंने फ्लेट अने अपार्टमेंट शब्दों गळी गया शे जुना शब्दों छोडी भाषा नवा शब्दों धारण करती जाएचे पहला कम्प्यूटर अने पची एंड्रोइड मोबाईल आवता जितला आपने फ्रेंट आव्या इटलाज आपना पत्रों अने कागळों बैक थता गयाचे आजे पत्रों खुब ओछा प्रमाण मा लखाये छे तमें जोयलू नगर प्रकृति उद्ध्यान के गमती बाबत सगा संबंधी के मित्रों ने फत्रना माध्यम्थी लखी मुकलवानी मजाज कैंक और छे चालो आवो एक पाट जोये जेमा लेखक कम्प्यूटर अने मोबाईल ना युगमा पण होते करेला प्रवासनी आद ने फत्रमा लखी पिताजीने मोकले छे पाट ना लेखक महेंद्रसी तक्तसी परमार छे जमनो जन्म बे दस उगणी सो सडशठ ना रोज थायो हतो हाल तेओ भावनगर युणिवर्सिटी ना भाशा भवनन ना अध्यक्ष तरीके सेवा आपे छे पोलिटेक्निक वार्ता संग्रह अने रखडुनो कागल निबंध संग्रह प्रगट थाया छे पाठ नो साहित्य प्रकार ललित निबंध छे प्रिय बापुजी अगाउ अंकलेश्वर अने आहवा गयो त्यार नो तमने लखवा धारतो हतो ए पची फरी एकवार जैई आवेओ लख्या वगर नर्ज चाले एवू थाई गयो ए अनूभवोने उन्हा स्मृत करवानो प्रयत्न करूछू आहवा जता पहला त्रोंड दिवस अंकलेश्वर रोकायो अंकलेश्वर मने प्रिय छे मित्रों मजाक मा जैने गंदकेश्वर कहे छे एक आरखाना आओ थी उभरातू एशियानू बीजा नंबर नू अउद्योगिक मथक मारू प्रियस्थळ छे अहो वैचित्र्यम एनी दुर्गंद साथे एक घरोबो केलवाई गयेलो पन साचू कहूं तो अहीना भरूची नाका थी बोर भाठा थाईने आगल जता आओती भेखडवती नर्मदाने कारणे अंकलेश्वर मारी प्रिय जग्या छे अहीं उच्चा सने बैसी ने किटली एवार सूर्यास्त जोवानी मजा लूटी छे अस्ता चड़े पहुँचेला सूर्यमाराज आ क्षितिज जडवती नर्मदानी सपाटी पर छेक अमारा सुधी लाल कारपेट बिछाविया पे आ राजमारगे तप तप करता दोड़ी ने एमने मलवा जईये ध्यांतो गायप थैजाए नाकूं इटले ज्या गणा रस्ता मलता होई तेस थड़ घरोवो इटले घरना जेवो गाढ़ संबंद अस्ता चल इटले सूरिय जेनी पाचल अस्त थाई छे ते कालपनिक परवत शितिज इटले आकाश अने प्रुथ्वी जया मले छे ते रेखा अने लाल कारपेट बिछाविई रुडी प्रयोगनो अर्थ स्वागत कर्मूं थाए मित्रो आ वाक्य जुओ एनी दुर्गंद साथे एक घरोबो केलवाई गयेलो दुर्गंद थी तो मानस श्वास बंद करीने भागे लेखक ने तेनी साथे घरना जेवो गाढ़ संबंद केलवाई गयो हतो विचित्र लागे छे ने? कारण के एस्थळ तेमनू प्रियस्थळ छे मन गमती वस्तू के व्यक्तिनो जारे आपने स्वीकार करिये छे तेयारे तेनी खामियों नो पन सप्रेम स्वीकार करिये छे कुई माताना मुखे तमे तेना संतान विशे अयोग्य शब्दो नहीं सांबले होए ज्या प्रेम मुख्य छे त्या बीजी बधी बाबतो गउन छे लोको भले गंदकेश्वर कहे पण लेखकने मन अंकलेश्वर प्रिय छे नर्मदाय मने हर हम्मेश जंकरुत करयो छे कोई पन रूपमा ए नदी मन ताणी जाये छे आम जमनी तरफ सामा प्रवा है जोके सामो प्रवा तो कहवानो भरतीनी असर होए तो छेक सुधी तमे शंकित रहो के शून नदी ये वहन बदलियू जाऊं तो कबीरवड, नारेश्वर, जबलपूर ये अमरकंटक सुधीना तमाम प्रदेशों फरीवड़ू तो आम डाबी तरफ प्रवा साथे वहूं तो समुद्रमा त्या थी क्यानो क्या जंक्रुत एटले जणकार अथवा रणकार अने शंकित एटले जैने विशे शंका करवा मा आवी होए तेवूं कबीरवड साथे कबीर जीने अनुभविये किटला तपस्वियों ना कपने अनुभविये नाहिये त्यारे आखी नर्मदा आपनी होए कालांतरोनी सुरुष्टी मा आपने नाहि रहिये एक अंजली भरिये तो हाथ मानुजल भुदकालना बद्धा द्रश्यो वर्तमाननी सन्निधिये उगाड तुँ आवे भूख तरस बद्धू भुली जबाए कभी राजेंद्र शुकल अहिं याद आव्याविना न रहे मुठी चणा के धाणी जर्णानू मीठू पाणी घेगूर नी घटा मा आठे प्रहर उजाणी कालांतर इटले घणा समय पचीनो बीजो समय अंजली इटले खोबो सन्निधे इटले नजीक पणू अथवा समीब गे घूर इटले घटादार अने प्रहर इटले त्रोण कलाकनो समय गाळो लियो हवे आहवा नी वाद करूँ पहली वार आहवा गयो त्यारे घायलज थाई गयो वन संपदानू आटलू आदीम अने मनोहर रूप लगभग बद्धूज विसराई गयो आहवा मा मित्रवर्य जगदीश भायनू घर एक दम संसेट पोइंट नी बाजू माँचे संसेट पोइंट नी उचाई थी नीचे नी आखी रंग भूमी जोवा सरकी वन संपदा इटले वननी संपत्ती अने आदीम इटले प्रारंभनू किशरू आतनू एनी रंग रमणा अद्भुत दूर नीचे मानव वस्वाट थी सवार नी जहाखी करावता रतूमडा पत्ता ना होई तेवा घर ए घर सुधी दोडी जती सरपिल भुखरी केडियो खीन माथी छेक सूर्य साथे हरिफाई करवा मत्ता सागनी अने जमीन पर पत्रायला घासनी ओत्पोतानी लीलप छाक एनो एवो के सूर्य प्रकाश ने आटी मारे नयन रम्या ने नयन मनोहर शब्दो नी खरे खरी अर्थ छाया अहीं प्रत्यक्षताए पवननी साथे घुमराई ने उपर वही आवता रंग, गंध, अवाजना त्रिविद रूपने उंडा श्वासलो तो आखा स्तित्वमा अनुभवी शको पवननी जादुई लाकडी फरे ने आ द्रश्य श्राव्य चल चित्र परिवर्तन पाम्तू रहे हमना अज पड़ी गयला वर्सा दे वड़ी आरंग भूमीनू समी करणज बदली ना ख्यूं छे तमे नजरे जुओ तो वड़ी एनो जुदोज स्वादनू भवो पण आ जग्याए बैसीने मने एक विचित्र पण मजानो विचाराव्यो विश्वनी कोईपण स्पंदन शील चेतनाने स्पर्षे एवी आ दुनियाने जोईने कौन केम रियक्त थाए पदार्थे कज पणे एने जिलनार पात्रों केवा नोखा ने तोय हेमनू हेम वड़ी रंग रमणा नो अर्थ रंगोनी सुन्दरता छात एटले नशो आटी मार्वी रूडी प्रयोग नो अर्थ चडियाता थवू अर्थ छाया एटले शब्दो पोतानो ओचो ख्याल आपे तेवी परिस्थिती त्रिविद एटले त्रण प्रकारनू समीकरण एटले समान कर्मू ए स्पंदन नो अर्थ आची द्रुजारी अथवा पलकारो अने हेम एटले सुनू ने तोय हेमनू हेम वली। खुद्रती वातावर्ण जोईये एटले तरत आपने ओताने इश्वर्नी नजीक पामिये छिये। जाड, पवन, पाणी वगेरेमा परमात्मा नामनू एकज तत्व छे। पण आम जुओतो दरेक केवा नोखा नोखा दर्षाये छे। प्रुत्वी, पाणी, पवन, अगनी, अने आकाश, जुदा-जुदा छे, अने आम एक बिजामा भळेला छे। मानसोमा पण एवूत छे, जिवू प्रकृतीना तत्वो माँ छे। सोना माथी विविद घरेणाओ बनावाये छे। तेना जुदा-जुदा नाम होये छे। पण छे तो सोनूज। पचीतो दंडका रण्यना जुदा-जुदा रूप जोया। महालनू डांग, फगाईनू डांग, सुबीर, वास्दा, शिवघाट, सापुतारा। बद्धे दोडा दोड करी मुखी। क्याक खूब उँचा ये थी उँचे, तो क्याक एकदम उण्डा ये थी खूब उँचे, चंचलता थी भमी लिधू। खीणने रस्ते रातरे निकलेओ, तो स्थब्द थैई गयो। चो तरफ आगिया। सागना जहाड रातो रात कोई ये शनगारी लिधा। उपर नजर करो, तो तारा खचित आकाश, अने अही नीचे आगिया। प्रिय कवी राजेंद्र शुकल कायम साथेज रहे। स्थान नो फरक अम्थो मूल मा तो अजवालूं। तार को शिखर सोहे आगिया तराई मा। अही तही उड़ा उड करता आगियाओ, अंधकार ने शनगारी ने एक मोजैक बनाविया पै। दंड का रण्य, इटले डांगनू जंगल। महाल, इटले नानो तालूखो। आगियो, इटले अंधारा मा लीला रंग थी प्रकाश्टू जिवडू। तारा खचित, इटले ताराओ थी जडेलू। तारको, इटले ताराओ, तराई, इटले तडेटी। अने मोजैक, इटले रंगीन पत्थरो थी, ताइल्स थी मढेलू। नामनो जादू केवो होय तैनी वाद करू। अहीं गीर मालनो धोद छे। लगबग 300 मीटर उचे थी सुस्वाटा नाखतु पाणी पूर जोश्मा नीचे बड़े। विखराई जाए, नाना सर्खा तड़ाओ रूपे। चो तरफ परवत मालाओने वच्चे आधोद। जाथी ये पड़े, त्याज पहुच्चया ने पत्थरनी ओथ लईने नीचे जोयूं। धुआ, धार, जोयलो, जबल, पूर्मा। एना विक्राळ रूपनी पासे, आतो कईज नहीं। पण हवे, तमने नदीनू नाम कहिश, तो आक्खी वात रम्य बनी जशे। आ नदी छे, गिरा, नदी, धोद, अने तळाओ, एक रूपक बनी गया। वाणीनू आ रूप, मारा साहित्यनू पन रूप बनीू। आज तेजस्वी गतिये, मारी भाषानी उर्जा जन में, ने नीचे तळाओमा संचित थाए। फिला टचुकडा बुभुक्षू माची मारो, जेम जाल नाखी ने उभाषे। तेम हुए उभो हों। पची ये जड पाचू बंधाई न रहे। गिरा नदीना रूपे वडी नवा प्रदेशो सर करे। कितलू सरस नाम गिरा। ओत इटले सहारो, विक्राड इटले भयानक, गिरा इटले भाषा अथ्वा बोली, संचित इटले संघ्रेलू अने बुभुक्षू शब्दनो अर्थ भूख्यू थाए। लडी लडी ने हेत करता वासना जुंड ना जुंड, क्याक उनमत्त गज यूथ जेवा, क्याक एकल दोकल प्रणई जन जेवा, वृत्तियो सगली ठरिठाम थाई जाए, डाही डमरी बनी जाए, अस्तित्वनी परमता अने भव्यता, बेनो, नजदी की अने बारीक साव, ओगली जतूं अनुभवूं, मारी दरेक मुसाफरी, मारा माटे, कोई ने कोई रिते यात्रा बनी रहती होये छे, प्रत्ति एक सफरे, हुन नवो बन्तो होऊं छूं, आ, मारो अनुभव छे, उन्मत, नुअर्थ, मदमस्त अथवा तोफानी, गज यूत, एटले हाथियोनु टोडूं, थरी ठाम थाई जवूं, रुडी प्रयोग नुअर्थ, शान्त थाई जवूं, अने परमता, शब्द नुअर्थ, शिरेष्ठता थाए आहवा आव्यो, ए पहलाएं, अहिना आदिवासियो विशे खूब साम्ढेलूं, डांग दर्बार नी वातो, ताने पड़ेली, आ वक्ते आ लोकोनी दुनियानू, आछेरो परिचयज मात्रमली शक्यों, ज्यारे तक मले, त्यारे जगदीश भाईनू बाईक लईने पूचियो मा, अने आजू-बाजूना रस्ताओ पर रखड़या करूं, स्थानिक प्रजाने जोया करूं, एमनी लोक संस्कृती हजी आजे हे, इटलीज जीवन, एमना गीतो, एमना वाद्यो, तहवारो, थाय के हाथ मा, हाथ भीडीने नाचिये, फण, एक वखत निकळयो तो डांगियोनु मोटू सर्गस्सामे मलियू, सउथी आगल बै त्रण आदिवासियों, फटाकडा फोडता हाता, थैउंके चालो, लगने यात्रा जोवा मलशे, आतो कैंक बीजूर निकळियू, होईनू मरण थैलू, एनी ननामी उचकीने डागोओ जता हाता, मृत्यू जीवन अने मृत्यू, डांगी प्रजा मृत्यूने पण उजवेशे, एजोई लेखकने नवाई लागेशे, पण एज जीवन जीवन नूँ सत्य छे, जेम एक सिक्कानी बे बाजू होई छे, तेम जीवन नी बीजी बाजू मरण छे, ज्यारे व्यक्तिने जन्म मले छे, त्यारे जिटेनू मरण थवानू छे, एपण नक्ती थाईज जाये छे, मृत्यू अन्त नथी, परन्तु खरेखर, एज जीवन नो प्रारंब छे, इवाद समझी गयला डांगियो, मृत्यूनी उजवनी करे छे, लियो जुओ, वाद आखी मृत्यूना सम पर आवी ने उभी रही गे, जेटलू गमियू, इटलू ज लखियू, न गमियू, तेनी वाद फरी क्यारेक करीश, मारी आ पत्र चेष्टा गमी ने, इच्छा तो त्याज एकाद ज़रणा मा पग बोली ने, आ शब्द ज़रण वहतू मुकवानी हती, तम ने त्याँ किवाक याद करतो होईश, तेनू प्रमाण मले, तोय हाउं, महेंद्र, हाउं, इटले बस, अथवा ठीक